आज हम बात करेंगे एक सिस्टम की जो हमें पर्सनल लाइफ में भी चाहिए सक्सेस होने के लिए, वैसे ही मार्केट में भी हमें एक सिस्टम चाहिए जिसे हम कहते हैं ट्रेडिंग सिस्टम, जो हमें चाहिए हमारी मार्केट की लाइफ में सक्सेस होने के लिए। तो हमें जो चीज़ हम पर्सनल मार्क जो हम पर्सनल लाइफ में चीज़ यूज़ करते हैं सक्सेस होने के लिए, उसी तरह की चीज़ें हमारी ट्रेडिंग लाइफ में भी है सक्सेस होने के लिए। तो ट्रेडिंग लाइफ में, ट्रेडिंग सिस्टम में सबसे पहले सक्सेस होने के लिए जो चीज़ आपकी यूज़ होती है वो है ट्रेडिंग इंडिकेटर। जैसे इसका नाम है आपका टेक्निकल इंडिकेटर, जैसे इसका नाम सजेस्ट कर रहा है totally technical indicator. Indicator means ये आपको ओनली एंड ओनली इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ से आपकी कोई चीज़ ऊपर जा रही है तो हम उसे बाय करना शुरू करेंगे, और कब यहाँ से चीज़ नीचे आ रही है तो हम यहाँ पे उसे सेल करना शुरू करेंगे। ये काम हमारा टेक्निकल indicators करते हैं। इसे हम अपनी नॉर्मल लेमन लैंग्वेज में समझे, जैसे इंग्लिश ग्रामर में हेल्पिंग वर्ब होते हैं हमें इंग्लिश को समझने में हेल्प करने के लिए, वैसे ही आपके टेक्निकल लैंग्वेज में टेक्निकल इंडिकेटर इंडिकेट करते हैं, हमें हेल्प करते हैं कहाँ से हमें बाइंग पोजीशन इनिशिएट करनी चाहिए और कहाँ से हमें सेलिंग पोजीशन इनिशिएट करनी चाहिए। ये आपका एक बेसिक ट्रेडिंग सिस्टम का सबसे बेसिक चीज़ है। सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि टेक्निकल जो indicators है ये काम कैसे करते हैं, कि इनके पीछे का बेस रूट लेवल क्या है। जब आप अपने इंडिकेटर के अंदर की चीज़ों में चेंज और मैनिपुलेशन करेंगे तभी आप मार्केट में कहाँ से बाय या सेल करना है वो आइडेंटिफाई करेंगे। जब हम एक ट्रेडिंग सिस्टम की बात करते हैं, ट्रेडिंग सिस्टम आपका चार से पांच चीज़ों से मिलके बना होता है। मींस जब आप अपनी पर्सनल लाइफ में कोई भी चीज़ बाय खरीदने के लिए जाते हैं तो मिनिमम आप उसको कम से कम तीन या चार जगह से कंफर्म करते हैं। मींस जैसे आप कोई मोबाइल लेते हैं या आप कोई गाड़ी खरीदने जाते हैं तो आप ऐसा नहीं है कि किसी ने रिकमेंड कर दिया और आप डायरेक्टली उसको खरीदने के लिए चलेंगे। आप प्रॉपर गूगल पे चेक करेंगे, उसके रिव्यू करेंगे, चार लोगों से पूछने के बाद ही आप उसको बाय करना शुरू करेंगे। तो वही तीन से चार कन्फर्मेशन की हम बात कर रहे हैं आपके ट्रेडिंग सिस्टम जब बनेगा, जब आपके तीन से चार चीज़ें मिलकर आपको एक ही सिग्नल देगी, बाय या सेल का सिग्नल, तभी आप उस पर इनिशिएट करेंगे। इसके नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि आपका ट्रेडिंग सिस्टम बनेगा तो क्या-क्या चीज़ें आप उसमें देखोगे और क्या-क्या इंडिकेटर आपको उसमें फॉलो करने चाहिए। अभी टेक्निकल इंडिकेटर के बेस रूट की बात करेंगे, टेक्निकल इंडिकेटर काम कैसे करते हैं। जैसे हम यहाँ पे स्क्रीन पे भी थोड़ा देखेंगे कि What are technical indicator? Technical indicator are mathematical formula based on price and volume used to forecast future price movements. Basically market में हमारा स्टडी करने का पर्पज ही यही है कि हमें फ्यूचर में क्या चीज़ होने वाली है हमें उसे प्रिडिक्ट करना है, और इसमें टेक्निकल इंडिकेटर हमें हेल्प करते हैं प्रिडिक्शन की प्रोबेबिलिटी की एक्यूरेसी रेट को इंक्रीज करने के लिए। तो जितने भी टेक्निकल इंडिकेटर है वो किसी ना किसी मैथमेटिकल फॉर्मूले पे काम करना शुरू करते हैं। धीरे धीरे हम एक एक टेक्निकल इंडिकेटर को डिस्क्राइब करेंगे तो किस उसके बेस रूट का क्या फॉर्मूला है वो भी हम आने वाली क्लासेस में देखेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि जब आप एक ट्रेडिंग सिस्टम बनाने जाए तो उस सिस्टम में क्या-क्या इंडिकेटर आप यूज़ करोगे और इंडिकेटर को यूज़ करने के पीछे में क्या-क्या फॉर्मूला उसमें यूज हो रहा है। टेक्निकल इंडिकेटर आपको वही चीज़ का इंडिकेटर और टेक्निकल इंडिकेटर इंडिकेट्स और कंफर्म द प्राइस एक्शन और ट्रेंड। टेक्निकल इंडिकेटर आपको इंडिकेट करेंगे यहाँ से प्राइस आपका बाय साइड में जा रहा है या सेल साइड में जा रहा है। उसके बाद they are used along with other technical tools for high probability trade setup, example R S I, A D X, M A C D etcetera. ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर हैं जो हम इसके बाद देखेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको इंडिकेटर की कैटेगरी डिफाइन होनी चाहिए कि ये इंडिकेटर कौन सी कैटेगरी में आ रहा है। फॉर एग्जांपल, जिस तरह से हमने देखा है कि आपके टेक्निकल इंडिकेटर दो तरह की कैटेगरीज में डिवाइड हो जाते हैं, एक आपका लीडिंग इंडिकेटर, दूसरा आपका lagging indicator. Leading indicator means give signal ahead of price action, means जो आपका प्राइस होने वाला है उससे पहले आपको सिग्नल दे देगा कि यहाँ से आप बाय कीजिए, यहाँ से आपका जो स्टॉक या आपका मार्किंग यहाँ से आपका बाय बाइंग इनिशिएट हो रही है, इसमें वहाँ से आपका लीडिंग उसको पहले ही आपको प्रीएम्प्ट करके बता देता है। एग्जांपल आरएसआई, स्टोकास्टिक, जितने भी बेसिकली लीडिंग इंडिकेटर की कैटेगरी में हम उन्हीं इंडिकेटर को रखते हैं। बेसिकली जो मोमेंटम इंडिकेटर है वो हम अभी पढ़ेंगे भी कि मोमेंटम इंडिकेटर क्या है। Lagging indicator, lagging indicator confirm after that moment, जब मूवमेंट हो जाता है उसके बाद हमें कंफर्मेशन मिलती है कि प्रॉपर कि इसके बाद यहाँ से प्राइस आपका और ऊपर जा रहा है या प्राइस आपका और नीचे जा रहा है। फॉर एग्जांपल के लिए moving average, parabolic S A R, ये एक तरह के ट्रेंड इंडिकेटर है, ये हमें ट्रेंड की कंफर्मेशन देते हैं कि यहाँ से आपका प्राइस इसके बाद यहाँ से बाइंग स्टार्ट हो रही है या सेलिंग स्टार्ट हो रही है। फिर हम बात करते हैं types of indicator. Types of indicator जो मैं अभी एक ट्रेडिंग सिस्टम की बात कर रहा था, ट्रेडिंग सिस्टम मीन्स जब भी आप एक सिस्टम बनाएंगे आपको ये पता होना चाहिए जो इंडिकेटर आप यूज़ कर रहे हो वो मोमेंटम इंडिकेटर की कैटेगरी में आ रहा है, वो आपका ट्रेंड इंडिकेटर की कैटेगरी में आ रहा है, वो आपका वॉलेटिलिटी इंडिकेटर की कैटेगरी में आ रहा है, या वो आपका वॉल्यूम इंडिकेटर की कैटेगरी में आ रहा है। बेसिकली आपका ट्रेडिंग सिस्टम जब आप बनाना शुरू करोगे तो आपका ट्रेडिंग सिस्टम में ये नहीं होना चाहिए कि आपने इसमें तीन इंडिकेटर लिए तीनों आपके मोमेंटम इंडिकेटर हैं, या आपने तीन इंडिकेटर लिए तीनों आपके ट्रेंड इंडिकेटर हैं। आपको जब इसमें चीज़ें जब आप इंडिकेटर यूज़ करोगे तो इसमें सबसे पहले आपका सेटअप बनना चाहिए। एक इंडिकेटर आपका मोमेंटम इंडिकेटर होना चाहिए, एक इंडिकेटर आपका ट्रेंड इंडिकेटर होना चाहिए, एक इंडिकेटर आपका वोलेटिलिटी इंडिकेटर होना चाहिए, एक इंडिकेटर आपका वॉल्यूम इंडिकेटर होना चाहिए, ताकि प्रिसाइजली आपका एक सिस्टम बने जहां से आपको चारों चीज़ों की एक प्रिसाइज नॉलेज मिले। यहाँ से हमें चारों चीज़ें एक डायरेक्शन का मूवमेंट दे रही है। हो सकता है आपका ट्रेंड अपवर्ड हो लेकिन मोमेंटम आपका डाउन ट्रेंड चल रहा हो, इसके नेक्स्ट हम देखेंगे आपके मोमेंटम इंडिकेटर कौन से हैं, ट्रेंड इंडिकेटर कौन से हैं, वोलेटिलिटी इंडिकेटर कौन से हैं और आपके वॉल्यूम इंडिकेटर कौन से हैं। अभी तक हमने जो देख रहे थे आपके इंडिकेटर की कैटेगरी, अब मोमेंटम इंडिकेटर की कैटेगरी में कौन-कौन से इंडिकेटर आ रहे हैं वो हम यहाँ पे एक बार देखेंगे। मोमेंटम इंडिकेटर में आपके आप मूविंग मोमेंटम इंडिकेटर में R S I, M A C D, stochastic और ए डी एक्स, ये आपके मोमेंटम इंडिकेटर हैं। बेसिकली सबसे पहले जो चीज़ हमने पढ़ी थी आपके लीडिंग इंडिकेटर, टेक्निकली सारे इंडिकेटर लैगिंग इंडिकेटर ही है, क्योंकि आपका इंडिकेटर हमेशा प्राइस के बेस पे काम करता है। टेक्निकली सारे इंडिकेटर लैगिंग ही है, लेकिन लीडिंग इंडिकेटर की कैटेगरी में हम ओनली एंड ओनली किसे रखते हैं, आपके जो मोमेंटम इंडिकेटर हैं उन्हें हम लीडिंग इंडिकेटर की कैटेगरी में रखते हैं। और मोमेंटम इंडिकेटर पे आपके R S I, M A C D, A D X और आपका स्टोकास्टिक, इन आपको इन्हीं सब इंडिकेटर की प्रिसाइजली नॉलेज होनी चाहिए। और ये नॉलेज आपको इसके लिए कम से कम आपकी हाफ एन आवर की क्लास होती है आपके एक एक इंडिकेटर को रीड करने के लिए, ताकि ये इंडिकेटर कैसे काम कर सकते हैं, आप इनके बिहेवियर कैसे रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको इनके नाम एक्सप्लेन कर देता हूँ। आपके मोमेंटम इंडिकेटर की कैटेगरी में जो मैंने चार नाम बताए आपको, R S I, M A C D, A D X and stochastic. उसके बाद trend indicator. Trend indicator means जो आपको ट्रेंड इंडिकेट कर रहा है। आपका ट्रेंड आपका दो चीज़ों से मिलके बनता है, एक आपका प्राइस और एक आपका ट्रेंड। इन दो चीज़ों से मिलके आपका ट्रेंड बनता है। जब आपका ट्रेंड बन रहा है, उस ट्रेंड की कैटेगरी में कौन-कौन से आपके मूविंग एवरेज, सुपर ट्रेंड और पैराबोलिक एस ए आर, ये सब इंडिकेटर आपके ट्रेंड इंडिकेटर की कैटेगरी में आ रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपका volatility indicator. Volatility indicator means ये मार्केट की रेंज आपको बताना शुरू करेगा, मार्केट कितनी रेंज में रह रही है, कितना परसेंट मार्केट ऊपर या कितना परसेंट मार्केट नीचे जा रही है। ये आपको जब आप वोलेटिलिटी इंडिकेटर का यूज़ करेंगे आपको एक आइडिया लगना शुरू हो जाएगा कि यहाँ से आपका कितनी वोलेटाइल मार्केट है और आप किस तरह से ट्रेड ले सकते हैं। आपके वोलेटिलिटी इंडिकेटर की कैटेगरी में बोलिंजर बैंड, आपका केल्टनर बैंड, आपका average A T R, average true range, ये सब आपके वोलेटिलिटी इंडिकेटर की कैटेगरी में आ रहे हैं। मेरा इंडिकेटर का नाम एक्सप्लेन करने का पर्पज़ ये है कि आप इन सब में से जो भी आपको बेस्ट लगे आप एक एक इंडिकेटर यूज़ करके अपना एक ट्रेडिंग सिस्टम बना सकते हैं, ताकि एक आप मोमेंटम से ले, एक ट्रेंड का पकड़े, एक वोलेटिलिटी का पकड़े। इनमें से जितने भी इंडिकेटर है आप सभी यूज नहीं कर सकते एक बार में, आपको इनमें से कोई एक पिक करना है, ट्रेंड में से कोई एक और एक वोलेटिलिटी में से एक, और लास्ट आपका आता है volume indicator. Volume indicator means एक तरह से ये आपको आपकी ये आपको स्ट्रेंथ बताता है कि जो आपका ट्रेंड या मोमेंटम, जो वोलेटिलिटी, उसमें कितनी स्ट्रेंथ है आपके पर्टिकुलर तीनों चीज़ों को देख के। आपके वॉल्यूम इंडिकेटर में आपके दो तरह के आपको वॉल्यूम इंडिकेट करता है, एक आपका ट्रेडेड वॉल्यूम और एक आपका delivery volume. Traded volume means आपके एक दिन में कितनी क्वांटिटी ट्रेड हो रही है वो आपका ट्रेडेड वॉल्यूम में काउंट होती है, और डिलीवरी वॉल्यूम मीन्स जितनी पोजीशंस, जितने ट्रेड ओवरनाइट कैरी हो रहे हैं, जिन्हें मार्केट में बंद होने से पहले क्लोज नहीं किया गया, वो आपके डिलीवरी वॉल्यूम में काउंट होते हैं। और इनकी कैलकुलेशन भी आप इसके इंडिकेटर के बेस पे कर रहे हैं, जैसे आपका on balance volume, money flow index, आपका वॉल्यूम प्रोफाइल, ये आपके वॉल्यूम इंडिकेटर की कैटेगरी में है।